अलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस जायता है एक बार फिर आगे हूँ आप सबसे मिलने एक नए रेसिपी साथ में लेके चलिए आज ये नए वाला रेसिपी देख लेते हैं ये जो रेसिपी है ये फ्लाट बीन से बनता है इसका सबजी है जो केले के पत्ते में बनाया जाएगा तो ये रेसिपी को हम लोग बेंगोली लोग पातुरी बोलते हैं तो चलिए ये सीम फली का जो पातुरी बनता है ये रेसिपी सीख लेते हैं और जान लेते हैं ये कैसे बनता है फ्रेंड्स, आमी अपना देर बोंधव जोईता, आबार एक्टा नोतुन रेसिपी निया अपना देश वोंगे द्याखा कोरते है शेज देखे निन आजके रेसिपी शीमेर पातुरी, शीम शीत काले को भालो पावा जा, शीत काले भालो शेई शीम दिया, आमना तोरी कुरे ने वो आजके शीमेर पातुरी, जेटा कॉला पता बाना नो हवे, ये तर कुईक रेसिपी आमना देखे निक छी, ये है सीम फली, मेरा म उससे हमने बहुत बारिक इसे छोटे-छोटे हिस्सों में उसको काट लिया है इस रेसिपी के लिए इतना ही बारिक सिम्फली हमें काट लेना है देखून बढ़ो शीम तक थेके खुब शुखो-शुखो कोड़े छोटो-छोटो कोड़े शीम गुलों के केटे निये छी एही रेसिपीट है अरोवेशी शुष्षा दू हावे ऐसे काट लेने से यह रेसिपीट बहुत अच्छा और टेस्टी बनता है ताब भी ऐसे बारिक से इसको काट लीजिए और यह जो सिम्फली है इसको मैंने पहले से वश्च कर लिया था बढ़ा वाला को फिर ही काट किया थ इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा से सॉल्ट एट किया है एक टू नून दिये थी तारपाशी गलो के भालो कोड़े माखिये नीची सॉल्ट एट कर लेने के बाद मैंने उसको अच्छे से सिम्फली के साथ में मिक्स कर रही हूं अभी 10 मिनिट ऐसे इसको धक्के रख दें 10 मिनिट बाद हम लोगों ने धक्कन हटा लिया है उसमें से काफी पानी आ गया है पानी से हम लोग नीचोड के सिम को निकाल ले रहे हैं दूसरे एक प्लेट में ठाकना शोड़िये एक टू मेखे निलम तार पॉर जॉल्ट के शीम गूलो के तूले नीची एक प्लेट शुक्न शीम टे यूज़ कोरों इस रेसिपी के लिए हमें नारियल चाहिए होगा जिसको मैंने ब्लेंडर में डाल के थोड़ा सा पीस लिया है हम लोगों को बिल्कुल बारिक नहीं पीस ना है ऐसे दरदरा करके पीस ना है देखू ना में एक खने रेसिपी टेशोर नार देखिए मैंने स्लाइस जानियन लिया है देखून आमीं पे आच कुछी निये छी इस रेसिपी के लिए हमें ये चाहिए ये रेसिपी टेशोर नामनों राद्दे रेटा प्रोजोन आर आमी निये छी बेश खारिक टा पोस्तो बाटा कीछूटा शोर्षे बाटा आर नार ँडाल कोड़ी से डाल पिशिय नियुकार वारा शिपीटा ढार गुर्षी के लिये छाए नियूर रेसिपी ने तोरी डाल क्याहिए और हमें चाहिए देखे ये खस-खस का पेस्त मानिया है सर्सो का पेस्त लिया का पृत् लिया है Pangировать लिए वाकिन हम में लिए है ये नारि से में काटके कुछ ग्रीन चिलीज लिया है और किछुटा लॉंका कुछी आमी निया ची रेसिपितर जूनू देखिए सिम्फली का जो टुकरा है उसमें मैं थोड़ा सा ग्रीन मिर्ची जो मैंने स्लाइस करके रखा था उसको एड़ कर दिया फिर थोड़ा सा प्याज अभी मैंने खसखस का पेस्ट डाल दिया है अभी डालूंगी थोड़ा सा सर्सो का पेस्ट इसको मैंने पेस्ट बनाते हुए एक ग्रीन में चीज के साथ में डाला था ताकि ये करबा ना हो जाए इब एक तो शोशे बाता दिला में शोशे बाता श्रुमें अमी ये बार एर्मुद्धे नारकेल बाता दिये दिलाम इस मिक्स्चर में आप चाहे तो थोड़ा सा धनिया पत्ता अच्छे से चॉप करके इसमें डाल सकते है तो इसका टेस्ट और भी बढ़ेगा अभी थोड़ा सा सॉल्ट डाल दिया मैंने मेरे पास आज धनिया पता नही दिलाम निया है अब आफ मैंने थोड़ा सा सा चाहे तो ना भी जाल मैंने थोड़ा सर्सो का और अउम है अब के बार आट करें से थे चाहित को एक सात मिला रही हूं इसके बाद मैं हातों के मदद से इसको मिदा लोगी तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा सारा मसाला सिंफली के साथ में शक्टेर पड़े हमी हाथ दिये फूरो मौशलार मिश्रों टा एक में तक आपने अपने घर थो ने पाथा कूछी हों ही मिस्रों आ दीते पारें तक आड़ा टेस्टी होबे मैं नहीं क्यूते ही जहीं कमश्ट के एक ऊच्छा की आचिए और से अच्छे से वाश करके कर साफ, श्यूंख्ट पेल और तरका राको जाम ≥ आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने दुबारा एक और पत्ते को सेख लिया है अब अच्छे से देख लीजिए देखुन शीकेनेयर पर पतर इरकुम दिखते लगबे देखिए मैंने वही मिक्शेर को एक सेका हुआ पत्ते में रख लिया है विचारो और से मैं सरसो का ओयल डाल दूँगी और एक ग्रीन चिली को बीच में से चीरा लगा के मैं उपर रख लूँगी देखुन अमी शैका कॉला पतर मोंधे वी स्टोंटा के रेखे दिये ची नेक्स चार पाष्ट तेक एक टो शोशे तेल छोड़िये दिला अब हम लोग इसको फोल्ट कर लेंगे ऐसे रख लेने के बाद कैसे फोल्ट किया जाता है आप लोग देख लीजिए कैमन को भाच को बिन देखे निन ऐसे ही हमें फोल्ट कर लेना है थोड़ा साब्धानी से कीजिए यह अब हमें शाब्धाने यह टके फोल्ट कोड़े नीता होबे किया हुआ तब मैं वो पत्ते को रख लूँँगी थोड़ी दिर होने दूँँगे फिर इसको उलड़ दूँँगी देखुन गौणम कोड़ा तावाय आमी कौला पातर के दिये दीछी एबर एटा की चुक्खुन होबे तार पड़ा मी एटा के उल्टे देवो इस टाइप का खाना पनाते हुए हमें गैस को सिम रखना है देखिए ये बनना शुरू भी हो गया अंदर से ये पकड़ा है 10-15 मिनिट ऐसे रखना है फिर हमें इसको उल्ट देना है एट आई पे रानना कोड़ा श्रमाय आमादे गैस्टा के शब्षों में सीम कोड़े राखते होबे ये ता धीरे धीरे भेतोरे दिख्टा रानना होते थागवे तो आमने इवह वह ये टाके जानना कोड़े नेवह की चुखों तर पर दौस्ट मुनिट बादे आपार उल्टो साइट चाके नीचे दीके कोड़े देवो उल्टे नेवह एक साइट दस मिनिट को हो जाने के बाद फिर हम इसको उलट देंगे ऐसे ही बार बार उलट अब देखें मैं इसको दुबारा उलट दूंगी दूसरा साइड अभी पकेगा इस टाइम पर हम लोग धकन भी यूज कर सकते हैं मेरे पास धकन है तो मैं उपर से धक रही हूं आपके पास नहीं होगा तो आप धकन भीना ही इसको बना सकते हैं लेकिन धकन लगाएंगे तो यह थोड़ा जल्दी पकता है देखून आमी पोड़े उटा के उल्टे दिए ओपोर थे धकना दिये दिये अपना दिर का चाच धाकना थाक ले ओप अपना रैटर वाना थे पारें लेकिन इसमें धरने के बाद नहीं है रेसिपी इंट्रेक्ट है उसके अंदर जो हम स्टेफिंग की थी वो अच्छे से पक रहा है देखून कोला पाता ता बाइरे दिख दी एक टू फेटे चावे ताते भॉय पावर की छुनी भेतोरे चे पूट्टा अम्रा दिये छी शेटा रानना होते थाक छे पाइरे दीके कोला पाता कुलो एक टू फेटे चाए बार कि दुवारा मैंने इसको पलट दिया देखूना अमी येटा के आबार उल्टे दिला में फवे उल्टे पाल्टे डानना चाहोबे देखिए मैंने गैस से पत्ते को निकाल लिया है एक प्लेट में रग दिया है अभी मैं दिखाती हूँ ये अंदर से कैसा बना है देखून देखिए ये अंदर से कैसा बना है ऐसे धीरे धीरे हमें निकालना है देखिए ये अंदर से कैसा बना है ये अभी गरहम है एक हुने इटा भेतो टम्रा खुले देखाची ये एक हुनों गौडूम रोचे ये ठांडा होते देवो तार पौर आम्रा अचके सर्फ कोड़े देवो तो ये भवे आपना बाड़ी ते शीम पातुरी बानिये फेलून ऐसे ही सीम फली का जो पातुरी होता है उसको आप लोग घर में बना लीजिए ये टेस्टी बनता है बहुत इसको जरूर ट्राइ कीजिए मेरा जो सीम फली का पातुरी है ये रेडी टू सर्फ है आप इसको पड़ो सर्फ ये आप फैमली के साथ एंच्वाइ कीजिए इसको जरूर ट्राइ कीजिए घर में रेसिपी टे आपनारा बाड़ी तो अबश्च्वाइ ट्राइ कोड़ून और फ्रेंड्स और फैमली शाथे एंच्वाइ कोड़ून आड़ामा के लिखे जाना बें छे शबाई खे आपना देर क्यामोन भोले छे अबश्च्वाइ जानावे और नए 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 रेसिपी के आपनारा चैनल डी का अवश्च्वाइ सब्स्क्राइब कोड़ून